आज की इस वीडियो में हम class 10th का आपका मैथ्स का चैप्टर नंबर 9 है, सम एप्लीकेशंस ऑफ trigonometry. आज हम एक्सरसाइज नंबर 9.1 का क्वेश्चन नंबर 1 करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है, a circus artist is climbing a 20 metre long rope which is tightly stretched and tied from the top of a vertical pole to the ground. Find the height of the pole if the angle made by the rope with the ground is 30 degree. यहाँ पर आपको एक पोल दे रखा है जिसकी लेंथ आपको बतानी है और यहाँ पर आपको रोप की लेंथ दे रखी है 20 मीटर, यानी कि ये आपकी रस्सी है जो circus artist इसके ऊपर चलकर ऊपर जा रहा है और ये किससे बंधी हुई है, पोल से, और ये ग्राउंड से एंगल बना रही है 30 डिग्री का। तो फिर यहाँ पर आपको बताना है कि ये जो आपका पोल है इसकी लेंथ कितनी है। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर जो आपका पोल है इसकी लेंथ हो जाएगी आपकी लेंथ ऑफ पोल, इसकी लेंथ हो जाएगी आपकी ए बी, और यहाँ पर आपको गिवन है ए सी की लेंथ, यानी कि लेंथ ऑफ रोप यहाँ पर आपको गिवन है, यह है आपके 20 मीटर, और 20 मीटर को हमने ए सी से डिनोट किया है तो इस यहाँ पर मैं ए सी भी लिख देता हूँ। अब यहाँ पर से आपको ए बी की लेंथ फाइंड करनी है और यहाँ पर आपको हाइपोटेन्यूज पता है, हाइपोटेन्यूज हो जाएगा आपका 20 मीटर और ये हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर, और जो आपका परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज कौन से फॉर्मूले में आता है, साइन में, साइन 30 डिग्री, साइन 30 डिग्री का आपका फॉर्मूला होता है, यानी कि साइन थीटा का आपका जो फॉर्मूला होता है, साइन थीटा का परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, इसका हम यहाँ पे यूज करते हैं perpendicular upon hypotenuse. Sine 30 degree की आपकी वैल्यू होती है one by two is equal to में परपेंडिकुलर है आपका A B upon hypotenuse, hypotenuse की आपकी लेंथ पता है 20 मीटर, यहाँ पर से आपकी ए बी की लेंथ आ जाएगी ट्वेंटी बाय टू, यानी कि ए बी की लेंथ आ गई आपकी 10 मीटर। तो फिर ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपसे ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। और यहाँ पर जो आपकी ए बी है यही आपकी लेंथ ऑफ पोल हो जाएगी, ये आ गया आपकी 10 मीटर। तो फिर ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।